हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप लोग? तो हम बात कर रहे हैं class eighth maths NCERT book and exercise 3.3, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेकंड हम डिस्कस करेंगे यहाँ पे। तो इस क्वेश्चन को करने से पहले आप लोगों को इसके बारे में कुछ जानकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे जो फिगर आपको दिख रहा है ये एक पैरेललोग्राम का फिगर है, ठीक है। और हमने इससे पहले वाले जो वीडियो बनाई थी मैंने इसके ठीक पहले, वो थी आपके क्वाड्रिलेटरल के टाइप्स के बारे में, वहाँ पे हमने डिस्कस किया था। तो उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन पे दे दूंगा, आप लोग उसको एक बार देख लीजिए, ठीक है। तो उससे आपके क्वाड्रिलेटरल क्या होते हैं, उसके टाइप कितने होते हैं उसके बारे में आपको समझ में आएगा। तो उसी से रिलेटेड फिर आपकी ये एक्सरसाइज बनेगी, ठीक है। तो जो क्वाड्रिलेटरल है उसका एक टाइप है आपका पैरेललोग्राम। तो यहाँ पे जो क्वेश्चन बनेगा पैरेललोग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन बनेंगे इसमें, ठीक है। तो हम यहाँ पे कुछ प्रॉपर्टी होती है पैरेललोग्राम की, आप लोग उसको लर्न करोगे। मैं इसको ऐसे बता रहा हूँ आपको, देखो ऐसे समझा देता हूँ यहाँ पे। <clears throat> मान लो ये आपके पास क्या है, एक पैरेललोग्राम है। ये फिगर किसका है, पैरेललोग्राम का है, ठीक है। इसमें जो अपोजिट साइड होती हैं ये क्या होती है, इक्वल होती हैं, पहली कंडीशन। दूसरी कंडीशन, अपोजिट एंगल भी इक्वल होते हैं, ठीक है। ये याद रखोगे, opposite sides are equal in parallelogram, opposite angles are equal in parallelogram, ठीक है। ये वाले एंगल जो होते हैं एडजेसेंट होते हैं, ये एंगल ये एंगल, अपोजिट कौन सा हुआ, ये वाला और ये वाला हुआ, ठीक है। और ये जो एडजेसेंट एंगल होते हैं ये सप्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है। और डायगोनल, डायगोनल ये होती है, तो डायगोनल क्या करती है, एक दूसरे को बाइसेक्ट करती है, ठीक है। क्लियर हो गया। और नेक्स्ट आपका <clears throat> अगर कोई ये लाइन ये लाइन आपस में पैरेलल है, ठीक है, ये लाइन आपस में पैरेलल है, तो ये अगर ये वाली लाइन अगर आपकी आती है तो इसको ट्रांसवर्सल लाइन बोला जाता है। ट्रांसवर्सल लाइन के अगर इधर वाला और इधर वाला एंगल, ठीक है, मीन्स आपका जेड टाइप का बन रहा होगा, ये जेड बना ना, तो ये एंगल ये एंगल आपका अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होते हैं, और ये भी क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, किसमें, पैरेलल लाइन के लिए कंडीशन होती है, ठीक है। और एक इसमें और आता है आपका, ये यूज होगा, ये पैरेललोग्राम है, ठीक है, ये वाला एंगल और ये वाला एंगल भी क्या होता है, इक्वल होता है, इसको बोलते हैं करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है ना। तो हम इसी इसी से रिलेटेड इस एक्सरसाइज के इन क्वेश्चन को, सेकंड क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। देखेंगे सारे टर्म्स इसमें आएंगे आपके। चलो आगे डिस्कस करते हैं इसका, ठीक है। तो देखो फर्स्ट क्वेश्चन क्या है इसका, इसमें बोल रहा है कि एक्स वाई जेड फाइंड करना है, जो इसका फर्स्ट पार्ट है इसमें एक्स वाई जेड की वैल्यू फाइंड करनी है। ये फिगर आप लोग देखोगे बुक में आपका बना है, ठीक है। मैं इसका डायरेक्ट सॉल्यूशन यहाँ पे करता हूँ, ठीक है। तो सॉल्यूशन नंबर टू का फर्स्ट, ठीक है। तो यहाँ पे देखो x की वैल्यू हमने फाइंड करनी है, ठीक है, x y and z, ठीक। तो x देखो सबसे पहले तो हम देखते हैं ये वाला एंगल कितना आपका हंड्रेड है, तो y हम फाइंड कर सकते हैं। क्यों, y के सामने जस्ट अपोजिट है, तो हम बोलेंगे y इक्वल टू कितना हो जाएगा आपका हंड्रेड हो जाएगा, ठीक है। तो हम डायरेक्ट यहाँ पे लिखेंगे y इक्वल टू, आप लोग फिगर बनाना इसका बगल में, ठीक है। तो हम लिखेंगे यहाँ पे y इक्वल टू हंड्रेड, ठीक है, और साथ में यहाँ पे ब्रैकेट में लिख दोगे आप कितना हो जाएगा ये अपोजिट Opposite angle of parallelogram, ये क्या है आपके पैरेललोग्राम का साइन होता है, ठीक है। दो खड़ी लाइन बनाओगे उसके ऊपर से जीएम लिख दोगे, ठीक है, अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम, इसलिए ये दोनों क्या हो गए, इक्वल हो गए, ठीक है। नेक्स्ट आपका, अब आपने क्या फाइंड करना है इसमें, एक्स और जेड फाइंड करना है, ये एक्स और ये जेड। अब एक्स और हंड्रेड ये दोनों आपस में क्या है फिर एडजेसेंट एंगल, अभी थोड़ी देर मैंने पहले बताया था आपको कि ये एंगल ये एंगल आपस में क्या होते हैं, एडजेसेंट एंगल होते हैं, और एडजेसेंट एंगल क्या होते हैं आपस में, सप्लीमेंट्री होते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे बोल, बोलेंगे इसको कितना हो गया आपका, देखो x plus hundred equals to one hundred eighty होगा, ठीक है। सप्लीमेंट्री मीन्स क्या होता है कि दो एंगलों को अगर आप ऐड करोगे तो उसका आंसर जो आना चाहिए आपका वन हंड्रेड एट्टी आना चाहिए, उसको सप्लीमेंट्री बोलेंगे। तो यहाँ पे बोलेंगे हम एडजेसेंट एंगल्स आर सप्लीमेंट्री, इसको पूरा लिख लोगे आप, ठीक है। Adjacent angle are angles are supplementary, ठीक है। तो यहाँ से आपका एक्स फाइंड हो जाएगा, x equals to one hundred eighty degree minus hundred degree equals to x equals to कितना हो गया फिर आपका ये एट्टी डिग्री, एक्स की वैल्यू निकल गई आपकी एट्टी डिग्री, ठीक है। नेक्स्ट आप जेड फाइंड करना है, तो जेड फाइंड करने के लिए हम क्या करेंगे फिर, एक्स इक्वल्स टू जेड हो जाएगा आपका, ठीक है। एक्स और जेड क्या होंगे आपस में बराबर होंगे, क्यों होंगे, क्योंकि अपोजिट एंगल हो जाएंगे, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं z equals to x equals to eighty degree, क्या हो जाएगा आपका अपोजिट एंगल्स ऑफ पैरेललोग्राम, ठीक है। तो पहले वाले का सॉल्यूशन बन गया आपका। ऐसे ही हम बनाते हैं इसका सेकंड वाला। सेकंड वाले में देखो फिर आपका फिगर आप लोग देखो, बुक में देखना आप लोग, यहाँ पे आपका कितना है फिफ्टी है, तो ये, ये दोनों आपके क्या हो जाएंगे यहाँ पे सप्लीमेंट्री हो जाएंगे, और ये, ये क्या हो जाएंगे आपके अपोजिट एंगल हो जाएंगे, ठीक है। और ये, ये आप, आपस में क्या हो जाएंगे करस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएंगे, ठीक है। तो हम इसी को ले लेंगे यहाँ पे, फिर यहाँ हो जाएगा आपका y plus fifty equals to one hundred eighty, eighty degree, क्यों हो जाएगा आपका, इसमें बोलोगे आप adjacent angle, adjacent, adjacent angles are supplementary, ठीक है। तो y equals to कितना आ गया आपका one hundred eighty degree minus fifty degree, तो y equals to कितना आ गया वन हंड्रेड थर्टी डिग्री, ठीक है। ये आपका हो गया एडजेसेंट एंगल।
नेक्स्ट आपका हो गया यहाँ पे <clears throat> y find हो गया। Then उसके बाद हम क्या फाइंड कर सकते हैं यहाँ पे x find कर सकते हैं, ठीक है। तो x equals to कितना आ जाएगा आपका y equals to one hundred thirty degree. क्यों x और y आपस में बराबर क्यों होंगे? क्योंकि ये क्या है आपके opposite angle, opposite angles of parallelogram. Parallelogram के अपोजिट एंगल क्या होते हैं? इक्वल होते हैं, ठीक है, इसलिए ये इक्वल हो गया आपका। नेक्स्ट है इसका z find करना, आपका y find हो गया, ठीक है, वन हंड्रेड थर्टी, ये भी फाइंड हो गया वन हंड्रेड थर्टी, तो z भी हम फाइंड कर सकते हैं। Z और x के आपके करस्पॉन्डिंग एंगल हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कितना, z equals to x equals to कितना, वन हंड्रेड थर्टी डिग्री। Z और x दोनों क्या हो जाएंगे, वन हंड्रेड थर्टी डिग्री हो जाएगा। क्यों होगा, इसको लिख देंगे हम, क्या है आपका corresponding angle, corresponding angle, corresponding angle है, इसलिए क्या हो गया आपस में इक्वल हो गए, ठीक है। अब इसका देखते हैं थर्ड पार्ट। थर्ड पार्ट में आप देखोगे ये फिगर है इसका, यहाँ पे आपने एक्स वाई जेड फाइंड करना है, ठीक है। तो देखो एक्स वाई और थर्टी ये चीज़ें पता है, और एक्स और ये यहाँ पे ये वाला एंगल मैंने पहले भी बताया था आपको, जहाँ पर भी आपका ये स्क्वायर टाइप का बनेगा तो ये 90 का एंगल होता है, ठीक है। ये 90 है तो ये भी क्या होगा आपका 90 होगा। 90 क्यों होगा आपका, वर्टिकली अपोजिट एंगल, ठीक है। वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होते हैं, देखो जब एक लाइन है उसको दूसरी लाइन कट करती है, ठीक है, दो लाइन आपस में एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे तो ये वाले एंगल आपस में क्या होते हैं, वर्टिकली अपोजिट होते हैं, ये वाले एंगल भी अब वर्टिकली अपोजिट, और वर्टिकली अपोजिट एंगल क्या होते हैं, इक्वल होते हैं, ठीक है। तो इसलिए आपका एक्स और ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा, ठीक है। क्लियर है, क्योंकि ये नाइन्टी है आपका, जहां पर भी होगा तो आप नाइन्टी बोलोगे, उसके परपेंडिकुलर होता है, ठीक है। तो यहाँ से आपका एक्स फाइंड हो जाएगा, एक्स और वाई और थर्टी को ऐड करोगे तो ये आपका आ जाएगा एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। तो हम इसको ले लेते हैं यहाँ पे x equals to ninety degree, यहाँ पे लिख देंगे इसको वर्टिकली अपोजिट, अपोजिट एंगल्स, ठीक है। ये दोनों क्या हो गया आपस में, ये क्या हो गया यहाँ पे वर्टिकली अपोजिट एंगल हो गया, तो इसलिए x की वैल्यू कितनी आ गई, नाइन्टी आ गई, ठीक है। फिर उसके बाद हम बोल सकते हैं किसके, किस किस का यूज कर लेंगे हम, x plus y plus thirty degree equals to one hundred eighty degree, ठीक है। ये क्यों हो गया आपका, ये हो जाएगा आपका एंगल सम प्रॉपर्टी से। एंगल सम प्रॉपर्टी क्या होती है, किसी भी ट्रायंगल में उसके जो इंटीरियर एंगल होते हैं उनको सम करके वन हंड्रेड एटी आता है, ठीक है। तो हम इसको बोलेंगे एंगल सम प्रॉपर्टी, ठीक है। तो यहाँ पे x की वैल्यू रख देंगे, कितना आ गया आपका ninety plus y plus thirty equals to one hundred eighty degree, ठीक है। तो y plus इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना हो जाएगा आपका One hundred twenty degree equals to one hundred eighty degree. तो y equals to one hundred eighty minus one hundred twenty, तो y equals to कितना आ गया आपका सिक्सटी डिग्री, ठीक है। Y find हो गया आपका कितना आ गया सिक्सटी डिग्री। नेक्स्ट उसके बाद हम क्या बोल सकते हैं इसका z find करना है हमने, ठीक है। Z find करना है तो z find करने के लिए क्या हो जाएगा आपका, देखो फिगर में y आपका फाइंड हो गया, ठीक है। Z find करना है, z find करने के लिए देखो ये लाइन और ये लाइन आपस में क्या है, पैरेलल है, ठीक है। अगर ये पैरेलल है तो आपका ये z type का बनेगा, ठीक है, ये वाला पोर्शन ये जेड टाइप का बनेगा, उल्टा जेड टाइप का। तो उल्टे जेड में अभी मैंने बताया था क्या होते हैं आपके अल्टरनेट इंटीरियर एंगल होते हैं, ठीक है। तो हम इसको बोल सकते हैं यहाँ पे z equals to कितना हो जाएगा, y के इक्वल होगा, और y कितना है आपका सिक्सटी है, तो हम यहाँ पे लिख देंगे अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल, ठीक है, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल है, इसलिए ये आपस में क्या हो गए, इक्वल हो गए, ठीक है। ये सॉल्यूशन हो गया आपका थर्ड वाले का, ठीक। एक्स और, अ, एक्स की वैल्यू, वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू, ठीक है। नेक्स्ट हम पार्ट देखते हैं इसका फोर्थ पार्ट। फोर्थ पार्ट में देखो फिर अब एक्स वाई जेड और एट्टी, ठीक है। अब बताओ यहाँ पे वाई कितना होगा, एट्टी के बराबर होगा, अपोजिट एंगल, ठीक है। और एक्स फाइंड हो सकता है आपका, ये और ये क्या दोनों आपके एडजेसेंट एंगल हैं, ठीक है। एडजेसेंट एंगल आपस में क्या होते हैं, सप्लीमेंट्री होते हैं, और 80 जेड के बराबर हो जाएगा, जेड भी 80 हो जाएगा करस्पॉन्डिंग एंगल से, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कितना हो जाएगा आपका y equals to eighty degree, क्यों हो गया, opposite angle, opposite angles of किसके, पैरेललोग्राम, ठीक है। नेक्स्ट उसके बाद हम फाइंड करेंगे इसका x plus eighty, x और 80 को दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा आपका 180 आएगा। क्यों, क्योंकि ये आप आपस में क्या है, एडजेसेंट एंगल है, ठीक है ना, एडजेसेंट, एडजेसेंट एंगल्स are supplementary, ठीक है। तो यहाँ से x find हो जाएगा 180 डिग्री माइनस 80 डिग्री, 80 को उधर भेजा तो x की वैल्यू फाइंड होगी कितनी, 100 डिग्री, ठीक है, इतना आ गया। नेक्स्ट आपने z find करना है, z equals to क्या हो जाएगा फिर यहाँ पे 80 हो जाएगा, ठीक है। क्यों, क्योंकि आपस में क्या होंगे, करस्पॉन्डिंग एंगल हो जाएगा, ठीक है, करस्पॉन्डिंग एंगल्स, ठीक है। तो यहाँ से आपका ये फाइंड हो गया इसकी वैल्यूज, ठीक है। नेक्स्ट हम पार्ट करेंगे यहाँ पे फिफ्थ पार्ट। फिफ्थ पार्ट में देखो ये फिगर है, यहाँ पे आपका y है, z है, x है और 112 है और ये 40 है, ठीक है। आपसे x y z find करना है, तो ये 112 भी किसके, y, y कितना हो जाएगा आपका 112 हो जाएगा, क्यों? क्योंकि अपोजिट एंगल है, ठीक है। फिर यहाँ पे ये फाइंड हो गया, ये फाइंड हो गया, तो इसको फाइंड कर लेंगे हम, किससे फाइंड करेंगे, एंगल सम प्रॉपर्टी से, ठीक है। ये फाइंड हो जाएगा तो ये अपने आप ही फाइंड हो जाएगा यहाँ पे, ठीक है। तो हम यहाँ पे बोलेंगे इसको कितना आ जाएगा आपका y equals to one hundred twelve degree, ठीक है। क्यों? क्योंकि opposite angle, opposite angles of parallelogram equal होते हैं, ठीक है। Then उसके बाद हम बोलेंगे y plus x plus forty degree equals to one hundred eighty degree, क्यों? Angle sum property, angle sum property, angle sum property से हो गया, सारे एंगलों का सम कितना हो गया 180। यहाँ से वैल्यू रखेंगे 112 degree plus x plus forty degree equals to one hundred eighty degree. तो x plus इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो गया ये 2 और 4 एक 5 और 1, 152 degree equals to 180 degree. तो x equals to 180 degree minus 152 degree, minus करोगे तो कितना आ गया 8, और यहाँ पे बचा 7, 7 में से 5 गया 228 डिग्री, ठीक है। Y find हो गया, x find हो गया, अब फाइंड करना है z। तो z और x क्या बोले थे मैंने, क्या होंगे यहाँ पे अल्टरनेट इंटीरियर, क्योंकि z बन, अ, z बनेगा आपका यहाँ पे। देखो ये लाइन और ये लाइन पैरेलल आपस में, opposite angle parallel, opposite side से पैरेलल होते हैं इसके, ठीक है। तो ये वाला एंगल ऐसे करके आपका क्या बन जाएगा, ये, अ, जेड टाइप का बनेगा, तो अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बोलेंगे इसको, ठीक है। तो, अ, यहाँ पे हम लिख सकते हैं z, z equals to x equals to twenty eight degree, और यहाँ पे बोलेंगे हम क्या, अ, alternate interior angle, alternate interior angles, ठीक है। तो ये इसके सॉल्यूशन हो गया, आप लोग इसको सॉल्व करोगे ऐसी, ठीक है। Then उसके बाद हम आगे की वीडियो में डिस्कस करेंगे। Okay, thank you.